आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question में दे रखा है एक्स जो है बिलोंग करता है क्लोज्ड इंटरवल टू से लेके ओपन इंटरवल थ्री तक, यानी कि टू को इंक्लूड किया गया है और टू से थ्री के बीच का नंबर है जो कि एक्स है। Okay, then fractional part of x किसके इक्वल होगा ये हमसे पूछा गया है। ठीक है, देखो सबसे पहले अपन देखें तो कोई भी एक x है, मान लो x को मैंने मान लिया इनके बीच में 2.4, तो x को मैं कैसे लिखूंगा, तो x को मैं ऐसे लिख सकता हूँ टू प्लस जीरो पॉइंट फोर। ठीक है, अगर x मेरा क्या है 2.4 के इक्वल है तो इसको मैं टू प्लस जीरो पॉइंट फोर लिख सकता हूँ। तो बेसिकली ये हमारा किस टाइप का बन गया, x is equal to, मैं यहाँ पे लिखूंगा greatest integer function of x plus fractional part of x, ऐसा अपन लिखेंगे। कैसे लिखा मैंने ये, देखो greatest integer function of x का मतलब हुआ क्या, अगर मैं यहाँ पे देखूँ x अगर मेरा वेरी कर रहा है कहाँ से कहाँ तक, तो टू से लेके थ्री तक। उस समय अगर मैं जी I F यानी कि greatest integer function of x अगर ढूंढना चाहूँ तो वो हमारा होता है लेफ्ट वाला जो हमारा इंटीजर पार्ट, इंटीजर जो होता है। ठीक है, तो ये अगर x मेरा टू से थ्री वेरी कर रहा है तो जो हमारा नियरेस्ट लेफ्ट इंटीजर है जो कि टू है वो हमारा जी I F हो जाता है। ठीक है, यानी कि greatest integer function of x हमारा क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो ये मैंने टू के जगह पे greatest integer function of x लिख दिया। ओके, और प्लस जीरो पॉइंट फोर के जगह पे मैंने फ्रैक्शनल पार्ट लिख दिया, यानी कि टू के बाद जो हमारा फ्रैक्शन वाला पार्ट है उसको ऐड किया गया है तो उसको मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया। ओके, तो ये मैंने ऐसे लिख दिया x को, यानी कि 2.4 को मैंने लिख दिया greatest integer function of x plus जो फ्रैक्शनल पार्ट है x का वो। ओके, तो ऐसा अपन लिख सकते हैं। तो अब यहाँ से अपन देखें तो ये जो फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x है वो हमारा क्या आ गया, अगर मैं फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x देखूं तो ये बन गया x minus greatest integer function of x, ऐसा अपन लिख सकते हैं। अब देखो यहाँ पे हमें दे रखा है कि जो x है वो बिलोंग करता है टू से लेके थ्री तक, यानी कि टू को इंक्लूड किया गया है और थ्री को एक्सक्लूड किया गया है और दो से तीन जो भी नंबर है उसको इंक्लूड किया गया है। तो यहाँ से मैं क्या कर सकता हूँ, x के जगह पे मैं लिख सकता हूँ डायरेक्टली, ये हो जाएगा टू से थ्री, ओके, जो भी नंबर है हमारा, माइनस इसका अगर ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन देखूं, यानी कि जब टू से थ्री मेरा वेरी कर रहा था तो इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन हमारा क्या आ रहा था टू, तो इसके जगह पे मैं लिख देता हूँ टू। ओके, तो यहाँ से अपन देखें तो ये हमारा क्या आ गया फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स। ठीक है, तो फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स मैं लिखूं तो क्या बन जाएगा, अब टू में से टू को माइनस करूंगा तो ये बन जाएगा जीरो, यानी कि जीरो को इंक्लूड किया गया है, और उसके बीच में अगर थ्री को मैं टू से मैं माइनस कर दूं तो वन बचेगा, तो ये वन को एक्सक्लूड किया गया है, यानी कि जीरो को इंक्लूड करते हुए जीरो से वन के बीच जितने भी नंबर हैं वो हमारा क्या है फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स आ गया। तो हमसे पूछा ही गया था फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स बताओ क्या होगा, तो फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स हमारा ये होगा जब मेरा एक्स बिलोंग कर रहा होगा टू से लेके थ्री तक। तो this is our answer for this question. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।